जी, अस्सलाम वालेकुम। क्या आप बालों के झड़ने की वजह से परेशान हैं और बाल लंबे नहीं होते तो कोई मसला नहीं। मेरे चैनल के साथ रहिए, मेरी कायनात के साथ रहिए। आज हम होम रेमेडी प्रिपेयर करने लगे हैं। होम रेमेडी में हम ऐसा ऑयल प्रिपेयर करने लगे हैं जिसकी वजह से हमारे हेयर फॉल भी कम होगा, गंजापन भी ख़त्म हो जाएगा, गंज पे भी बाल बाल आना शुरू हो जाएंगे और बाल लंबे होना भी शुरू हो जाएंगे। Let's start the home remedy. First of all हम दो चम्मच, बड़े चम्मच हम कलौंजी के लेंगे और इसी तरह हम दो बड़े चम्मच मेथी दाना के लेंगे। तकरीबन हम वही इंग्रेडिएंट्स यूज़ करने वाले हैं जो कभी सभी घर में मौजूद होती हैं। इन्हें लेने के बाद हम इन्हें अच्छे तरीके से ग्राइंड कर लेंगे ग्राइंडर की मदद से। जी, ग्राइंड करने के बाद इस पेस्ट को हम ग्राइंडर से निकाल लेंगे एक बीकर में। ये इस किस्म का पेस्ट बन जाएगा। अब हम एक पैन में आधा प्याली कोई भी ऑयल लेंगे, मस्टर्ड ऑयल यानी सरसों का ऑयल, या इसके अलावा आप नारियल का तेल, जो भी आपकी स्किन को मुवाफिक हो और आप यूज़ करती हो वो ले लें। हल्का से इसे लो फ्लेम पर गरम कर लें। सिर्फ गरम करना है, याद रखिए इसे जलाना नहीं। इसके बाद हम चार बड़े चम्मच इस पेस्ट के जो हमने बनाया उसके ऐड कर देंगे। फ्लेम याद रखिए हल्का रखना है, हमने इसको जलाना नहीं। अब चम्मच की मदद से आहिस्ता आहिस्ता इसे हिलाएं। हिलाने के बाद इसमें अब करी पत्ता शामिल कर दें। दो से तीन, एक मिनट के बाद करी पत्ता को अच्छे तरीके से हिलाएं। पंद्रह सेकंड बाद इसे फ्लेम को हम बंद कर देंगे। अब फ्लेम को बंद करने के बाद इसको ठंडा होने के लिए छोड़ दें। ठंडा होने के बाद अब इसे हम स्टेनर में स्टेन कर लेंगे। अच्छे तरीके से इसे स्टेन कर लें। जी, जो मेरे चैनल पर न्यू हैं काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, मेरी वीडियोस को लाइक कर दिया करें, आगे शेयर कर दिया करें। मेरी कायनात आपके लिए इसी तरह की बहुत से होम रेमेडीज़ लेके आया करेगी जो आपके लिए बहुत ज़्यादा मुवाफिक होंगे। जी, अब इस ऑयल को हम एक बर्तन में या किसी भी जिस जार में आप डालना चाहें आप डाल सकते हैं। उसको डाल के ये ऑयल तकरीबन एक माह के लिए आपके लिए इतना काफ़ी हो जाएगा। मेरे लिए तो इतना काफ़ी हो जाता है।
इसके बाद मैं आपको अप्लाई करने का तरीका भी बता देती हूँ। इस ऑयल को आप किसी भी बर्तन में जब मैंने लगाना होता है तो जितना मैंने लगाना होता है मैं उतना इसे अलहदा निकालती हूँ और इसमें मैं विटामिन ई के कैप्सूल ऐड कर देती हूँ। विटामिन ई के कैप्सूल हमारी स्किन के लिए, हमारे हेयर्स ग्रोथ के लिए बहुत अच्छे होते हैं। अब दो मैं इसमें कैप्सूल विटामिन ई के ऐड कर दूँगी। ऐड करने के बाद इस तरह मसाज करते हुए बालों में अच्छे तरीके से लगाना है, जड़ों में, रूट्स में लगाना है हमने। तकरीबन 10 से 15 मिनट 10 मिनट तक मस्ट मसाज करें रूट्स में। और इस तरह करें, नहाने से तीन से चार घंटे पहले लगा लिया करें या अगर आपने मॉर्निंग में नहाना है तो रात को लगा लिया करें। Thanks for watching.